सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel LightSUP CLASSES को और नीचे दिखे हुए बेल आइकन को दबा दीजिए सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बलराम प्रधान, आप सबको फिर से स्वागत है हमारा YouTube channel LightSUP CLASSES पे। तो दोस्तों, हर वीडियो की तरह आज इस वीडियो में कुछ हंगामा होने वाला है। मैं ले आया हूँ आपके लिए एक बिल्कुल सा नया ट्रिक जो history का रिलेटेड है और वो भी आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद होने वाला है। तो दोस्तों वो क्या है ट्रिक, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों वो ट्रिक को डिस्कर, डिस्कस करने से पहले ये आपके सामने जो इमेज है दोस्तों, इसको थोड़ा ध्यान से देखो। दोस्तों ये आपके सामने दो इमेज है, बिल्कुल क्लियर है। क्या आपको कुछ पता है इस इमेज के बारे में? क्या आपको कुछ पता है? अगर आपको कुछ पता है तो हमारा कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। अगर नहीं पता है तो टेंशन लेने का कोई भी ज़रूरत नहीं, मैं लास्ट में आपको इसके बारे में बता दूंगा। ठीक है दोस्तों। तो ब-, दो दोस्तों history का जो ट्रिक है उसको शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ। ठीक है, history जो क्वेश्चन, history का जो ट्रिक मैं आज आपके लिए ले आया हूँ उसको शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ क्वेश्चन पूछ सकता हूँ क्या? ठीक है, चलिए दोस्तों, वो क्वेश्चन क्या है दोस्तों, देखिए क्वेश्चन सिर्फ फाइव की, फाइव ही क्वेश्चन है दोस्तों आपके लिए। देखिए, who was the father of Shahjahan, who was the son of Akbar, after Babur who became the ruler of Mughal empire, during the period of Akbar capital of Mughal empire was what, after Shahjahan who became the ruler of Mughal emperor. तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है ये काफ़ी सारा प्रॉब्लम में डालता है, आखिर बच्चों को काफ़ी सारा प्रॉब्लम, प्रॉब्लम में डा-, डालता है कि कौन किसका बेटा है, कौन किसका बाप है, किस उसके राजत्व काल में उसका capital क्या था। ये mughal empire जो है वो इतना भी बड़ा नहीं, पर उसको याद करने में भी उतना आसान नहीं। इसीलिए आपका प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं एक बिल्कुल आसान सा ट्रिक ले आया हूं आपके लिए आज। तो वो क्या है ट्रिक, चलिए देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जो आज का ट्रिक है वो है, पहले देख लेते हैं किंग और capital को। जो mughal empire का जो किंग था और वो capital, उसको, अ, पहले देख लेते हैं और उस, फिर, फिर उसके बाद हम ट्रिक को देखेंगे। ठीक है, तो जो पहला किंग था वो बाबर था और बाबर के राजत्व काल में जो उनकी capital थी वो थी काबुल। उसी तरह हुमायूं की थी दिल्ली और हुमायूं की थी दिल्ली और बाबर की थी काबुल, हुमायूं की थी दिल्ली, अकबर की थी सिकंदराबाद, जहांगीर की थी लाहौर, शाहजहां की थी आगरा और औरंगाबाद की थी, सॉरी औरंगजेब की थी औरंगाबाद। ठीक है, समझ में आ गया दोस्तों, औरंगजेब की थी औरंगाबाद। तो दोस्तों ट्रिक क्या है दोस्तों, ये तो आपके सामने है mughal empire जो थी, mughal empire का किंग और उसके राजत्व काल में उनका जो capital था ये था काबुल, दिल्ली, सिकंदराबाद, लाहौर, आगरा वगैरह वगैरह जो भी कुछ था। ठीक है, तो उसको कैसे याद करेंगे और वो भी ट्रिक से, बिल्कुल आसान से कैसे याद करेंगे, चलिए दोस्तों मैं आपको ट्रिक बताता हूँ। ठीक है, तो दोस्तों ट्रिक क्या है सामने, ट्रिक आपके सामने बिल्कुल, ट्रिक को देखो दोस्तों, ट्रिक क्या है आपके लिए।
दोस्तों जो आपके लिए जो ट्रिक है वो क्या है, बादशाह कादी सिलाराबाद, ठीक है, बादशाह कादी सिलाराबाद। दोस्तों ये जो बादशाह, बादशाह से mughal empire का जितने सारा किंग है, जो भी किंग है, जितने सारे किंग है वो order वाइज आ जाते हैं, ठीक है। बादशाह order वाइज कैसे आ जाते हैं देखो, बादशाह बी से आ गया आपका बाबर, ए से आ गया आपका हुमायूं, ए से आ गया आपका अकबर, जे से आ गया आपका जहांगीर, ए से आ गया आपका शाहजहां और फाइनली ए से आ गया आपका औरंगजेब, ठीक है। बादशाह कादी सिलाराबाद, कादी सिलाराबाद से आता है आपका capital, मतलब जो भी किंग का उनके राजत्व काल में जो भी capital था उसी हिसाब से ये कादी सिलारा ट्रिक को मैंने सेट किया। कैसे आता है देखो, का से आता है काबुल, काबुल किसका capital था, काबुल किसका था, बाबर का था। ए से सॉरी डी से आ गया आपका दिल्ली, ठीक है, डी से आ गया आपका दिल्ली, दिल्ली का, दिल्ली किसका था, हुमायूं का था। सी से आ गया आपका सिकंदराबाद और ला से आ गया आपका लाहौर जो जहांगीर का capital था। आर से आ गया आपका आगरा जो शाहजहां का capital था और बाद से आ गया आपका औरंगाबाद जो औरंगजेब का capital था। समझ में आ गया दोस्तों, समझ में आ गया। मैं फिर से एक बार और डिस्कस कर लेता हूं आपके लिए। तो दोस्तों जो mughal empire थे, दोस्तों ये जो अ, समझने को कोशिश करो दोस्तों, जो mughal empire को, mughal empire में एक क्वेश्चन हर एग्जाम में बनता है, चाहे वो ssc हो, चाहे वो रेलवे, रेलवे हो, कुछ भी एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम हो, एक क्वेश्चन तो mughal empire से बनता है दोस्तों कि भाई अकबर का बेटा कौन है और जहांगीर का बाप कौन है, शाहजहां का बेटा कौन है, उसका capital क्या है, उनके राजत्व काल में कौन सा राजा थी। इससे बहुत ही टाइप का क्वेश्चन आता है और आ भी सकता है, वो भी आएगा भी। तो इसको, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आपके लिए जो ट्रिक बनाया था आज इस वीडियो के लिए वो था बादशाह कादी सिलाराबाद, ठीक है। इससे आसान सा ट्रिक आपको नहीं मिलेगा दोस्तों, ठीक है। बादशाह कादी सिलाराबाद, दो तीन बार इस ट्रिक को बोलो मेरे साथ, बादशाह कादी सिलाराबाद, बादशाह कादी सिलाराबाद। ऐसे ही दो तीन बार बोलने से आपका, आपके लिए, आपका माइंड में, आपका दिमाग में ये ट्रिक बिल्कुल सेट हो जाएगा, ठीक है। बादशाह कादी सिलाराबाद जो mughal empire के रिलेटेड जो ट्रिक है वो बिल्कुल सेट हो जाएगा। दो तीन बोलने के बाद दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिए, मेरे वीडियो को एक बार दो बार देखिए, उसके बाद मैं गारंटी देता हूं आपको कि वीडियो को ख़त्म होने के बाद मैं जो पांच क्वेश्चन पहले पूछा था आपको वो खुद ही आप सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है, वो खुद ही आप सॉल्व कर पाएंगे और वो भी लाइफ टाइम के लिए आपके लिए याद रहेगा, लाइफ टाइम के लिए आपको याद रहेगा। बादशाह कादी सिलाराबाद। तो एक बार फिर से देख लेते हैं, बादशाह से आता है क्या, बादशाह से आता है आपका mughal empire का जितने सारे किंग है वो बादशाह से आता है। कैसे आता है एक बार फिर से देख लेते हैं। बी से आ गया आपका बाबर, एच से आ गया आपका हुमायूं, ए से आ गया आपका अकबर, जे से आ गया आपका जहांगीर, एस से आ गया आपका शाहजहां और ए से आ गया आपका औरंगाबाद, औरंगजेब, ठीक है, बादशाह, ठीक है, ये तो गया बादशाह। और अब, अब है क्या, कादी सिलाराबाद, ठीक है, कादी सिलाराबाद।
का से आ गया आपका काबुल जो बाबर की कैपिटल थी। डी से आ गया आपका दिल्ली जो हुमायूं की कैपिटल थी। सी से आ गया आपका सिकंदराबाद <clears throat> जो अकबर की कैपिटल थी। ला से आ गया आपका लाहौर जो जहांगीर की कैपिटल थी। आर से आ गया आपका आगरा जो शाहजहां की कैपिटल थी। और फाइनली बाद से आ गया आपका औरंगाबाद जो किसका, औरंगजेब का कैपिटल थी। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया दोस्तों। दोस्तों कुछ भी नहीं करना पड़ेगा आपको दोस्तों, सिर्फ मेरे वीडियो को लास्ट तक देखना है। दो तीन बार, एक बार देखो, दो बार देखो, तीन बार देखो, और तीन बार देखने के बाद तो मैं आपको ये गारंटी देकर बोलता हूँ कि आपका ये जो बादशाह का, कादी सिलाराबाद जो ट्रिक है आपका माइंड में बिल्कुल सेट हो जाएगा दोस्तों। कोई भी टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं, आप खुद भी एक्सपेरिमेंट कीजिए। दो तीन वीडियो, दो तीन बार मेरे वीडियो को देखने के बाद ये आपका दिमाग में ये खुद ही सेट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों, दोस्तों मैं जो वीडियो की शुरू होने से पहले जो आपको बताया था, जो इमेज दिखाया था ना, वीडियो की शुरू होने से पहले जो इमेज दिखाया था वो थ-, वो कौन सा इमेज था? देखिए दोस्तों, मैं आपको बोला था कि अगर आपको पता है तो मेरे कमेंट सेक्शन में वो कमेंट कीजिए, अगर पता भी नहीं तो कोई टेंशन नहीं, मैं वीडियो की बाद में, वीडियो को आखिर में मैं आपको इसके बारे में बता-, बताऊँगा। दोस्तों जो ये इमेज है ये कोहिनूर डायमंड का इमेज है, ठीक है, कोहिनूर डायमंड का इमेज है। और एक जो इमेज है और नीचे जो इमेज है वो किसका इमेज है, वो पीकॉक थ्रोन का इमेज है। दोस्तों क्या इसके बारे में आपको कुछ आइडिया है? दोस्तों आखिर में एग्जाम में इसके बारे में भी क्वेश्चन आता है, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एक आता है एग्जाम में, वो मैं आज आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो वो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है वो क्या है दोस्तों, जो दो इमेज आपके सामने है, जो दो इमेज आपके सामने है, एक तो है कोहिनूर डायमंड का इमेज और एक जो है पीकॉक थ्रोन का इमेज, ठीक है। तो दोस्तों आखिर में ये ssc में, ssc का फेवरेट क्वेश्चन है, ये काफ़ी बार क्वेश्चन में आता है, लगभग हर साल ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है दोस्तों, जो ये कोहिनूर डायमंड और ये पीकॉक थ्रोन, ठीक है, कोहिनूर डायमंड और पीकॉक थ्रोन को किस राजा ने ले गया था और किस राजा की राजत्व काल में ले गया था, ठीक है दोस्तों। मेरे बात को समझो दोस्तों, मेरे बात को समझो। ये कोहिनूर डायमंड और ये पीकॉक थ्रोन, ये दो इमेज है ना आपके सामने, ये कोहिनूर डायमंड और ये पीकॉक थ्रोन को किस राजा ने ले गया था और किस राजा की राजत्व काल में ले गया था, मतलब किस राजा ने ले गया था और किस राजा की ला-, राजत्व काल में ले गया था। तो दोस्तों ये जो कोहिनूर डायमंड और पीकॉक थ्रोन है, पीकॉक थ्रोन, इसको किसने ले गया था? नादिर शाह, ठीक है, नादिर शाह, नादिर शाह ने ले गया था, नादिर शाह, नादिर शाह ने ले गया था। नादिर शाह ने ले तो गया था, पर किस राजत्व, किस राजा की राजत्व काल में ले गया था? जो नादिर शाह ने ले गया था, जो राजा की राजत्व काल में, वो राजा कौन थी? वो थी मोहम्मद शाह, ठीक है, मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह। हैंडराइटिंग दोस्तों उतना भी अच्छा नहीं है, पर मैं बोलता हूँ बार बार आपके सामने बोलता हूँ, आपको समझ में आती होगी। ठीक है दोस्तों, मैं फिर से एक बार आपको बोल देता हूँ, ये जो ना कोहिनूर डायमंड और ये जो पीकॉक थ्रोन है वो किसने ले गया था? नादिर शाह ने ले गया था। और किस राजा की राजत्व काल में ले गया था? और वो भी ले गया था मोहम्मद शाह की राजत्व काल में। दोस्तों जो ये नादिर शाह थे वो एक पर्सियन किंग थे, ठीक है। नादिर शाह जो थी वो एक पर्सियन किंग थे, ठीक है। और जो नादिर शाह ने जो कोहिनूर कोहिनूर डायमंड और पीकॉक थ्रोन को ले गया था, उसमें से जो पीकॉक थ्रोन है उसको रिकवर कर लिया था रंजीत सिंह ने, ठीक है। रंजीत सिंह ने उसको रिकवर कर लिया था, ठीक है। तो दोस्तों जो भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन बन रहा था आपके लिए मैं आपको बता दिया। दोस्तों वीडियो के लास्ट में मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप अभी तक हमारा चैनल का एक मेंबर नहीं हुआ है दोस्तों, तो प्लीज़ हमारे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए। हमारा चैनल का एक मेंबर भी ही हुई है दोस्तों, और दो, दूसरों को भी बोलिए दोस्तों हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम जो हम लोग जो इतने सारे मेहनत करके आपके लिए ट्रिक बना रहा हूँ, आगे भी बनाऊँगा, ऐसे ही बिल्कुल आसान सा ट्रिक आपके लिए बनाऊँगा, और वो भी आपके लिए बिल्कुल आसान होने वाला है, जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इम्पोर्टेंट है। कुछ ऐसे आलतू फालतू ट्रिक मैं आपके लिए नहीं बनाऊँगा, जो भी एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वही ट्रिक मैं आपके लिए बनाऊँगा, ठीक है दोस्तों। एक बार मैं और आपके लिए बोल देता हूँ कि दोस्तों अगर आप अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि दोस्तों ये जो नॉलेज है ये शेयर करने से ही बढ़ता है दोस्तों। शेयरिंग इज़ केयरिंग, मैं हमेशा बोलता हूँ दोस्तों शेयरिंग इज़ केयरिंग, ठीक है, शेयरिंग इज़ केयरिंग, क्योंकि दोस्तों जो नॉलेज है वो शेयरिंग करने से ही बढ़ता है, ठीक है दोस्तों। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। थैंक यू दोस्तों।